मौसम के बदलने के साथ साथ आजकल बुखार से ग्रस्त लोगों की परिशानी सुनना लगभग आम बात होती जा रही है और इसकी खास वज़ा मच्छरों को माना जाता रहा है आम तोर पर तो हम यही जानते हैं कि मच्छर गंदी जगहों पर बहुत जल्दी आते हैं लेकिन बहुत सफाई के बावजूद ये आपको परिशान कर रहे होंगे जातर लोग मच्छरों से छुटकारा पाने के लिए क्वाइल जलाते हैं या फिर केमिकल वाले लिक्विड का इस्तमाल करते हैं मच्छरों से परिशान होकर हर कोई तरह तरह के केमिकल प्रोडक्ट का इस्तमाल करता है जो मच्छर तो बेशक भगा देता है लेकिन आपके स्वास्त पर उससे ज़्यादा असर डालता है हम आपको बताना चाहेंगे कि आपको इन सब नुकसान दायक और महेंगी चीजों से उधर कुछ घरेलू और असरदार तरीकों के बारे में जिन्हें अपनाने के बाद आप खुद देखेंगे कि किस तरह से सारे मच्छर गायब हो जाएंगे सबसे पहले आपको बता दें कि मच्छरों को लौंग और नारियल के तेल की खुश्बू जरा भी पसंद नहीं आती है जिसका आप पूरा फायदा उठा सकते हैं आपको बस करना इतना होगा कि नारियल के तेल में लौंग का तेल मिला कर इसे अपने शरीर पर लगा लीजिए और इसके साथ ही अगर आप चाहें तो घर से मच्छरों को बाहर निकालने के लिए कमरे में कपूर की टिकिया को जला सकते हैं आपको बता दे कि इसके दो फायदे होंगे पहला इसके खुश्बू से घर में अच्छा वातावरण बनेगा दूसरा घर के सारे मच्छर भाग जाएंगे आप चाहें तो अपने घर के आसपास नीम के तेल का छीड़काव भी कर सकते हैं आपको बताना चाहेंगे कि ऐसा करने से घर में मजूद सारे मच्छर 9211 हो जाएंगे इसके साथी साथ आप नील गीरी के तेल से भी मच्छर को असानी से भागा सकते हैं जबकि ये तेल असानी से मिल नहीं पाता है लेकिन जहां भी उपलब्द हो सके मच्छर भागाने के लिए ये बहुत ही कारगर साबित होता है कि यूरेन हेल्थ डेक्स से बिनितराय की रिपोर्ट झाल